सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरे ख्याल से पढ़ाई बहुत बढ़िया चल रही होगी। देखिए, मैंने जो है fssai के दो सेक्शंस ख़त्म कर दिए थे, एक तो कंप्यूटर और एक हमारा fssai की नॉलेज कहाँ से पढ़े, ठीक है। तो दोनों ही जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो fssai की प्लेलिस्ट में जाके वीडियोस देख लीजिएगा। आज जो है वो मैं बात करने वाला हूँ जीएस सेक्शन कैसे कवर किया जाए। देखिए, ऑब्वियसली पेपर हमारा जो है वो टीसीएस करवाने वाला है। टीसीएस का अगर मैं बैंकिंग का पेपर, बैंकिंग के पेपर हटा दूँ और एसएससी के पेपर हटा दूँ तो इसका जो भी पेपर करवाता है टीसीएस, उसका सिलेबस सेम ही रहता है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंटिफिक रिसर्च और हमारा कल्चर पे रिलेटेड, ठीक है ना। और पूछता वो इनमें से कुछ भी क्वेश्चन नहीं है। अगर क्वेश्चन जो है वो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो हमारे कम रहते हैं। तो पूछता क्या है टीसीएस? देखिए, टीसीएस का सिलेबस हमारा, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि fssai का सिलेबस जो है वो क्या है टीसीएस का, ठीक है। तो ये सिलेबस है, इसमें आप देख रहे हैं कि लगभग वही चीज़ें जो है वो टीसीएस हर पेपर में चिपका देता है, जैसे हिस्ट्री हो गई, कल्चर हो गई, ज्योग्राफी हो गई, ठीक है। लेकिन पूछता वो है ज़्यादातर करंट और करंट पे बेस्ड स्टैटिस्टिक क्वेश्चंस, ठीक है। तो हमको जो है ये मान लेना है कि 20 में से जो है अगर आपके 4 से 5 क्वेश्चन हिस्ट्री ज्योग्राफी से भी आएंगे तो आपके 15 से ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो आपके करंट और स्टैटिस्टिक पोर्शन पे आएंगे, ठीक है ना, जो करंट पे बेस्ड होगा। तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है वो करंट अफेयर्स पे देने हैं और करंट अफेयर्स के स्टैटिस्टिक पोर्शन पे देने हैं, जैसे नंबर ऑफ डेज हो गए, ठीक है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो गई, नेशनल पार्क्स हो गए, इंपॉर्टेंट डेज हो गए। तो ऐसे जो है वो हमें करंट के ऊपर जो स्टैटिस्टिक क्वेश्चन है ना उस पर ज़्यादा टाइम देना है। देखिए, इसलिए जो है वो हमारा 20 क्वेश्चन जो आने वाले हैं 80 नंबर के, उसको मैं 3 पार्ट में डिवाइड करूंगा। एक तो हमारा हिस्ट्री कल्चर जिस पे हमें बहुत कम टाइम देना है, दूसरा हमारा करंट अफेयर्स जिस पे हमें ज़्यादा टाइम देना है, और स्टैटिस्टिक पोर्शन जिस पे हमारा करंट अफेयर्स के जितना टाइम देना है। तो 3 पोर्शन में जो है वो मैंने इसका जीएस डिवाइड कर लिया। अब हिस्ट्री, ज्योग्राफी और ये सब चीज़ें जो तो है वो आप एक बुक से कवर कर सकते हैं, जैसे लूसेंट, लेकिन इस पर आपको ज़्यादा टाइम अपना देना नहीं है क्योंकि ये लगभग जो है ती-, 4 से 5 क्वेश्चन आएंगे, तो उसके मुकाबले अगर मैं 15 क्वेश्चन यानी करंट अफेयर्स और स्टैटिस्टिक पे ज़्यादा टाइम दूंगा तो वो मेरे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक है ना। तो करंट अफेयर्स की अगर मैं बात कर लेता हूँ कि सबसे पहले जो है वो आप करंट अफेयर्स कहाँ से कवर करें। देखिए, इसके दो सोर्स हैं। एक तो या तो जीके टुडे का आप मंथली सब्सक्रिप्शन ले लें, वो थोड़ा कॉस्टली रहता है, वो मेरे ख्याल से एक मंथ का ही जो है उसका पीडीएफ मेरे ख्याल से 150 से 250 रुपये का है। तो इतना जो है वो महंगा स्टूडेंट्स खरीद भी नहीं सकते और मैं इतना जो है वो महंगा आप लोगों को रिकमेंड भी नहीं करूंगा कि इतना महंगा आप लोग खरीद लें। लेकिन अगर फ्री में कहीं से मिल रहा है तो जीके टुडे सबसे बढ़िया है इसके लिए, ठीक है ना। अफेयर्स क्लाउड दूसरा ऑप्शन है, अफेयर्स क्लाउड। यहाँ पे जीके टुडे इसलिए बढ़िया है क्योंकि उसमें जो है, अ, आपकी नॉलेज अच्छी होती है किसी भी टॉपिक के बारे में, ठीक है। अफेयर्स क्लाउड के, अफेयर्स क्लाउड जो है वो स्टैटिक पोर्शन पे ज़्यादा कवर करता है हमारा, तो वो मेनली अफेयर्स क्लाउड जो है वो बैंकिंग रिलेटेड है या एसएससी रिलेटेड है, तो वो जो है वो बैंकिंग ज़्यादा फोकस रहता है उसका, जैसे आरबीआई हो गई या बैंकिंग हो गई नॉलेज, तो उसका फोकस जो है अफेयर्स क्लाउड का उस पर ज़्यादा रहता है। तो जीके टुडे का अगर जो है कहीं से भी आपको मिल रहा हो तो जीके टुडे जो है वो पहली चॉइस होनी चाहिए आपकी, ठीक है ना, मंथली सब्सक्रिप्शन की। लेकिन अगर ख़रीदने की बात है तो मैं इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि डेढ़ सौ से ढाई सौ रुपये का एक महीने का सब्सक्रिप्शन खरीदना बहुत ही महंगा हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो इससे बढ़िया जो है वो आप अफेयर्स क्लाउड खरीद लीजिए, ठीक है ना, सस्ता भी पड़ता है और इसका मेरे ख्याल से चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये का एक सब्सक्रिप्शन है एक साल का, तो वो ज़्यादा आप लोगों को कॉस्टली भी नहीं पड़ेगा। उसका पीडीएफ जो है वो तीन तरह का आता है, एक तो हमारा अफेयर्स क्लाउड का जो मंथली पीडीएफ होता है, एक जो है वो क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है ना, और एक मेरे ख्याल से टॉप हंड्रेड क्वेश्चन या ऐसा कुछ है अफेयर्स क्लाउड का। तो मेरे ख्याल से मंथली वाला जो है वो आपको पढ़ना चाहिए अफेयर्स क्लाउड का। दूसरा है हमारा स्टडी आईक्यू। देखिए गौरव गर्ग जो है वो बेस्ट है इस करंट अफेयर्स में, खासकर एमसीक्यूज के क्षेत्र में। तो स्टडी आईक्यू का जो है वो तो आपको ख़रीदना ही ख़रीदना है एमसीक्यूज, इसका कोई जो है वो ऑप्शंस नहीं है दूसरा। इसमें जो है वो सबसे बढ़िया सर है करंट अफेयर्स के लिए गौरव सर, ठीक है ना। इनके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, पहले ये फ्रीली अवेलेबल करवाते थे टेलीग्राम पे, लेकिन इन्होंने जो है वो रिसेंटली बंद कर दिया। अब टेलीग्राम पे ये जो है वो मंथली नहीं देंगे, बाज़ार में मिल रहा है, बाज़ार से ख़रीद लीजिए। लेकिन इनका सब्सक्रिप्शन जो लेंगे ना तो इसमें बहुत एक्स्ट्रा चीज़ें भी वो बताते हैं, जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें बता दी, जैसे वर्ल्ड बैंक है उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें बता दी, आईएमएफ है उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें बता दी। तो दूसरी जो है वो हमारा स्टडी आईक्यू है, ठीक है। और तीसरा जो है वो हमारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है हमारा हिंदू रिव्यू। तो हिंदू रिव्यू जो है वो तीसरे नंबर पे रहना चाहिए आपका, ठीक है ना। वैसे इस पे ज़्यादा टाइम देना नहीं है, और क्योंकि ऑलरेडी आप जो है वो अफेयर्स क्लाउड पे कवर कर चुके हैं और दूसरा स्टडी आईक्यू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कवर कर चुके हैं, तो मेरे ख्याल से हिंदू आपको पढ़ना भी नहीं चाहिए। वैसे हिंदू रिव्यू जो अड्डा टू फोर्टी सेवन का आता है, क्योंकि सब चीज़ें जो है वो आप लोग ऑलरेडी पहले से कवर कर चुके हैं। अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है हमारी स्टैटिक पोर्शन को कैसे कवर किया जाए। देखिए स्टैटिक पोर्शन के लिए मैं एक ही बुक बताऊंगा, आपकी स्पीडी की बुक आती है, इससे बढ़िया बुक जो है वो कुछ भी नहीं है स्पीडी की। वैसे तो गौरव गर्ग जो है वो ज़्यादातर कवर कर देते हैं स्टैटिक पोर्शन के, अगर आप उनके वीडियोस देखेंगे और उनके एमसीक्यूज लगाएंगे। लेकिन जो हमारी स्पीडी की बुक आती है ना उसमें जो है वो आप सब कुछ आ, आपको मिल जाएगा, जैसे हमारा नंबर ऑफ डेज हो गए या फिर बहुत सारे जो हमारे करंट मिनिस्टर हैं उनकी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी, राज्यसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी, ये सारी चीज़ें जो है वो आपकी कवर हो जाएंगी। और ऐसे ही क्वेश्चन जो है वो आपके असिस्टेंट में पूछे जाने वाले हैं जीएस सेक्शन में। और फिर देखिए अब जो है वो हमारा तीसरा पोर्शन हो गया, जैसे हिस्ट्री कहाँ से करें, ज्योग्राफी कहाँ से करें, तो मेरे ख्याल से इसमें जो है वो सबसे कम टाइम दीजिएगा। अगर आप स्पेसिफिकली इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें जो है वो सबसे कम टाइम देना है आपको, और इसमें जो है बस एक ही बुक पढ़ लीजिएगा मेरे ख्याल से, या तो फिर एनसीईआरटी पढ़ने का जो है वो हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम जो है वो हिस्ट्री की एनसीईआरटी पढ़ें, ज्योग्राफी की एनसीईआरटी पढ़ें, तो उससे बढ़िया है आप लूसेंट की बुक लीजिएगा, उसको कवर कर लीजिएगा, और लूसेंट की एक ऑब्जेक्टिव बुक आती है उसको कवर कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपका जीएस पूरा ख़त्म कर देंगी। लेकिन हमको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस क्या करना है, करंट अफेयर्स पे और करंट अफेयर्स के स्टैटिस्टिक पोर्शन पे, ठीक है ना। तो।
तो इस चीज़ को जो है वो आप ईजिली कवर कर लेंगे अगर आपने जो है वो इतने सेक्शंस जो है वो ऐसे ही कवर किए। तो मैंने जो है वो आपको सिर्फ तीन चीज़ें बताई हैं जिससे आपका जीएस जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। एक तो अफेयर्स क्लाउड, अगर जी के टुडे का कहीं मिल जाए तो ठीक है, वरना अफेयर्स क्लाउड। दूसरा है हमारा गौरव गर्ग के स्टडी I Q के क्वेश्चंस, और तीसरा है हमारा स्पीडी की बुक, ठीक है ना। ये चीज़ें जब कवर हो जाएँ तो आप जो है वो लूसेंट की बुक पढ़ सकते हैं। लूसेंट में हिस्ट्री, ज्योग्राफी और ये सब, और फिर उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लगा देंगे। तो ऐसे जो है वो आपका लगभग सारा पोर्शन खत्म हो जाएगा जीएस का। 20 में से आपके लगभग 15 से 16 क्वेश्चन जो है वो राइट हो जाएंगे, लेकिन पढ़ना ऐसे ही पड़ेगा और पढ़ना सीरियस, सीरियसली और सिंसियरली पड़ेगा, ठीक है ना। तो सिंसियर रहिएगा और ऐसी चीज़ें अगर कवर करते जाएंगे धीरे धीरे तो आपका जो है वो लगभग पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा।